हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं INGLE AND SONS और आज इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे नो कॉस्ट EMI और STANDERD EMI दो प्रकार की जो ऑफर तकरीबन आती रहती है। अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग कर रहे हो तो उसमें से STANDERD EMI क्या होती है और नो कॉस्ट EMI क्या होती है। नो कॉस्ट EMI में जैसे कि ये प्राइस आपको अभी स्क्रीन पर दिख रही है, ये फ्रीज है, रेफ्रिजरेटर है तेरह हज़ार दो सौ चालीस रुपये का और ये जो प्राइस है ये सेलर की प्राइस है। और हम जिस प्लेटफॉर्म से इसे खरीदारी कर रहे हैं वो है फ्लिपकार्ट। फ्लिपकार्ट से तो खैर कोई लेना देना नहीं है क्योंकि वो एक मीडियम है। इसमें नो कॉस्ट EMI और STANDERD EMI में जो मेन जो खेल होता है वो दो खिलाड़ी होते हैं। एक तो सेलर होता है और दूसरा होता है जिससे हम उधार लेते हैं खरीदने के लिए, यानी कि बैंक, जिससे हम क्रेडिट कार्ड के ऊपर से खरीदते हैं। तो होता क्या है कि कभी-कभी सेलर ऑफर करते हैं या फिर हो सकता है ये कंपनी ऑफर कर रही हो सेलर को और सेलर कंपनी की बिहाफ से आ, हमें ऑफर कर रहा हो। तो ये टोटल कुल मिला के कीमत कितनी होती है, फॉर एग्जांपल तेरह हज़ार दो सौ चालीस। अब हम जब क्रेडिट कार्ड से खरीदेंगे तो हम बैंक से पैसे लेंगे उधार तेरह हज़ार तेरह हज़ार दो सौ चालीस रुपये और फिर बैंक क्या करेगी, हम एक साथ बैंक से ले लेंगे और बैंक क्या करेगी उसको किस्तों में दे देगी कंपनी को, है ना। लेकिन इसके ऊपर जो बैंक हमें ये जो पैसा दे रही है उधार, तो इसके ऊपर बैंक चार्जेस भी लेती है और जो चार्जेस है वो क्या होते हैं इस तरह की ऑफर में, नो कॉस्ट EMI के ऑफर में, या तो अगर ये ऑफर कंपनी ने दिया है तो कंपनी अपने ऊपर ले लेती है। अगर ये बैंक अपनी एडवर्टाइजमेंट के लिए नो कॉस्ट EMI ऑफर करती है तो ये चार्जेस बैंक खुद ही नहीं लेगी, यानी कि हमें तेरह हज़ार दो सौ चालीस रुपये की चीज़ पड़ी तो उतने ही रुपए लेगी समान किस्तों में, यानी कि ये अगर चौदह सौ इकहत्तर रुपये को डिवाइड करेंगे तेरह हज़ार दो सौ चालीस से तो ये सामान नौ किस्तों में आ रहा है, नौ किस्तों में ये आ रहा है। मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, तेरह हज़ार दो सौ चालीस, तेरह हज़ार दो सौ चालीस डिवाइडेड बाय one four seven one, तो अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो नाइन इंस्टॉलमेंट हो रही है, तो इसके ऊपर से कोई भी एक भी रुपया इसके ऊपर नहीं लगेगा, ठीक है। ये तो होता है no cost EMI. No cost EMI में हमें ऑफर दिया जाता है, हम जितने रुपए की चीज़ खरीद रहे हैं, सामान खरीद रहे हैं, उसके ऊपर जो चार्जेस है वो नहीं लगाए जाते हैं बैंक की तरफ से, चाहे फिर वो बैंक का ऑफर हो, चाहे फिर वो सेलर का ऑफर हो या फिर कंपनी का ऑफर हो। तो जितने रुपए की चीज़ है उतने ही रुपए लिए जाते हैं। ये एडवर्टाइजमेंट है एक तरह से नो कॉस्ट EMI. ध्यान रखिएगा, नो कॉस्ट EMI में जितने रुपए आप स्क्रीन पर देख रहे हो उतने रुपए में ही आपको देनदारी करनी होती है, उसके ऊपर से कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लगता है। जो मेंटेनेंस का चार्ज लगता होगा इंस्टॉलमेंट का वो अलग से, वो छोटी मोटी अमाउंट होती है वो लगती होगी, ठीक है, ओके। और दूसरा है कि standard EMI, standard EMI जो होती है नो कॉस्ट EMI, इसमें सब कुछ लगता है। लेकिन नो कॉस्ट EMI में क्या होता है कि जो इंस्टॉलमेंट होती है, जैसे कि हमने अभी नौ इंस्टॉलमेंट देखी है, अब STANDERD EMI में क्या होता है कि फिक्स इंटरेस्ट रेट से ईएमआई थोड़ी सी कम हो जाती है। जैसे कि ये चौदह सौ इकहत्तर रुपये है तो स्टैंडर्ड में क्या होता है कि और कम हो जाती है ईएमआई, और मतलब आपको लॉन्ग टाइम मिलता है, रूम मिल जाता है, लंबा समय मिलता है चुकाने के लिए। इसमें फिक्स इंटरेस्ट लगता है, खैर ज़्यादा होता है ये पैसा, लेकिन फिर भी क्या है कि ईएमआई कम होने के कारण कोई भी इसे खरीद सकता है। इसलिए शायद ये एक नया जो फीचर है ये डेवलप हुआ है STANDERD EMI. यहाँ पर मैं व्यू प्लान पर क्लिक करके मैं आपको समझाता हूँ एक्चुअली में क्या है। नो कॉस्ट ईएमआई में देखिए आपको इस तरह से देना होता है चौदह सौ इकहत्तर नाइन, देखिए मैंने आपको बोला था नाइन ई एम आईज में आपको इतने रुपए चुकाने पड़ेंगे। उसके बाद सिक्स ई एम आईज में इतने रुपए, ये फिक्स है, पैसे इतने ही हैं तीनों के ही, ठीक है। इसमें कुछ भी चार्जेस वगैरह नहीं बढ़ेंगे, जो आपके मेंटेनेंस है बैंक की तरफ से वहीं सिर्फ बढ़ेगा, लेकिन ये जो पैसा हमने उधार लिया इसका कोई भी चार्जेस नहीं बढ़ेगा, क्योंकि इसका ऑलरेडी चार्जेस हमें एक्सक्यूज कर दिया गया है, चाहे बैंक की तरफ से हो या फिर सेलर की तरफ से हो। ओके, तो और जितने भी बैंकों को होता है वो तो आपको पता ही है कि यहाँ पर एक लिस्ट दी जाती है जहाँ पर आपको बताया जाता है कि कहाँ कहाँ पर ये स्कीम अवेलेबल है। ओके, ये तो नो कॉस्ट ईएमआई हो गई। अब STANDERD EMI में देखिए, यहाँ पर ध्यान रखिएगा नौ ईएमआई हो गई है और सबसे कम अमाउंट है वो चौदह सौ इकहत्तर है। यहाँ पर स्टैंडर्ड पर मैं क्लिक कर लेता हूँ तो इतनी बैंकों के लिए है, ये खैर बताने की ज़रूरत नहीं है। मेरा कहने का मतलब यही था कि यहाँ पर देखिए STANDERD EMI में सबसे कम 24 ईएमआई में आपको 24 हो गई है, पहले 9 थी, अब 24 ईएमआई हो गई है और 24 ईएमआई में आपको 636 पर मंथ है ना, वो जो 1400 था उसका 600 हो गया है अभी, यानी कि आधे से भी कम हो गया है। तो ये एक रूम मिल गया आपको चुकाने के लिए। यही मैं बताना चाह रहा था कि STANDERD EMI में क्या है, आपको एक लंबा समय मिलता है, ईएमआई कम होती है, लंबा समय होता है, इंटरेस्ट रेट फिक्स हो, होने के कारण कुछ थोड़ा सा ज़्यादा पैसा देना पड़ सकता है, क्योंकि ईएमआई हम लंबे समय तक चुका रहे हैं तो उतने दिन का इंटरेस्ट लगेगा ये चौदह परसेंट, ठीक है। तो इसीलिए क्या होता है कि ये ईएमआई कम हो जाती है और टोटल अगर एग्री में एग्रीगेट अमाउंट आप कैलकुलेट करेंगे तो थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है, लेकिन आपको लंबा समय मिलने के कारण आपके ऊपर लोड कम पड़ता है। तो STANDERD EMI का ये फायदा है कि अगर कोई चीज़ महंगी चीज़ लेनी है तो लंबे समय तक आप ले सकते हो, थोड़ी सी ईएमआई ज़्यादा हो जाएगी और आपको चुकाने में आसानी हो जाएगी, ईएमआई पीरियड ज़्यादा हो जाएगा और ईएमआई की जो वैल्यू है वो कम हो जाएगी, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं। तो ये मेरा बताने का मतलब था आपको। और STANDERD EMI ज़रूरी नहीं है सभी बैंकों में लागू हो, और ऐसे आपको अलग-अलग बैंकों में बैंक कौन सी बैंक एक्सेप्ट करती है कौन सी नहीं करती है। ये देखिए STANDERD EMI में क्या हुआ है कि एक हज़ार रुपये ज़्यादा लगे हैं हमें, है ना। ब्रेकअप दिखाता हूँ आपको इसका। तो interest paid to bank, interest को बैंक को हम इंटरेस्ट दे रहे हैं एक हज़ार रुपये और टोटल लग रहे हैं चौदह हज़ार दो सौ छियासठ रुपये। तो इस हिसाब से आपको अलग-अलग बैंक के हिसाब से इसमें अगर इंटरेस्ट देखेंगे तो दो हज़ार रुपये जा रहा है, ठीक है। ट्वेंटी फोर ई एम आईज का कैलकुलेशन करेंगे तो दो हज़ार रुपये इंटरेस्ट जा रहा है, टोटल पंद्रह हज़ार चार सौ रुपये जा रहा है। और वहाँ पर नो कॉस्ट ईएमआई में हम कैलकुलेट कर रहे थे तो वहाँ पर स्टेट बैंक का एग्जाम्पल लेंगे हम, तेरह हज़ार दो सौ रुपये जा रहा है चौदह सौ बहत्तर रुपये के हिसाब से नाइन इंस्टॉलमेंट से। और स्टैंडर्ड में देखेंगे तो यही चीज़ स्टेट बैंक से का ही एग्जांपल लेके कैलकुलेट करेंगे तो 12 महीने की ई में हम एक हज़ार पच्चीस रुपये इंटरेस्ट ज़्यादा दे रहे हैं, मतलब तेरह हज़ार दो सौ चालीस में एक हज़ार रुपये और जोड़ दीजिएगा तो चौदह हज़ार दो सौ छियासठ रुपये, यानी कि हज़ार रुपये हम ज़्यादा दे रहे हैं STANDERD EMI में। लेकिन हमें क्या है, ट्वेल्व ई एम आई मिलती है यहाँ पर, और नो कॉस्ट EMI में EMI का जो पीरियड है वो थोड़ा सा कम हो जाता है। यही था बताने का मेरा मतलब कि नो कॉस्ट EMI में आपको इंटरेस्ट नहीं देना पड़ता है, चार्जेस जो होते हैं छोटे मोटे मेंटेनेंस वही सिर्फ देने होते हैं। नो कॉस्ट EMI में समय कम लगता है चुकाने के लिए, समय कम मिलता है, और STANDERD EMI में चुकाने के लिए समय ज़्यादा मिलता है। तो ये कुछ अंतर है, मैंने समझाने की कोशिश की है आपको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, टेक केयर।